ये कहानी 16 साल की रोजहर नाम के लड़के की उपराधारी थे जो अपने घर की सारी रर्तों के साथ घबा घब करके उन्हें प्रेगनेंट कर देता है और वो अपने इस महान काम को किस तरीकी से अंजाम देता है वो हम आज की इस एक्स्प्लेनेशन में देखने वाले हैं मिस लपीते की हिल्टूबे पपीते देखकर रोजहर उसे घुरने लगता है ये चीज मिस लपीते भी नोटिस करती है लेकिन वो उसे कुछ नहीं कहती घर पहुचने पर रोजहर की मा उसे पूलती कि तुम्हारी पैंट पर मेयोनिस कहां से लगी लेकिन यहां हम वीवर्स मिस लपीते की हिल्टूबे पपीते देखके रोजहर खुद को नहीं रोक पाया था तब रोजहर की मौसी मारगी डीटा उसे बोलती कि इस उमर में ये सब चीज नॉर्मल है और ये कहके वो रोजहर की पैंट साफ करने लगती है रोजहर की एक छोटी बहन भी थी जिसका नाम बर्था था उसके बाद बर्था रोजहर को जंगल में ले जाती है जहां मिस लपीते भी थी तब ही लपीता रोजहर के सामने ही साइड में जाके हलकी होने लगती है और ये देखकर रोजहर की आँखे बाहर आ जाती है उसके बाद रोजहर को किसी की चिलाने की आवा हम रिवर्स को पता चलता है कि रोजर की मा काफी जादा इस्ट्रिक्ट है शाम को रोजर जब सोनी की कोशिश कर रहा था तो उसे बाहर से कुछ आवाजे सुनाई देती है और जब वो कमरे से बाहर आता है तो वो देखता है कि एक नौकरानी घोडी बनके खड़ी है और कोई उसकी पीछे से बजा रहा है ये दिखने के बाद रोजर की फटके चार हो जाती है और रोजर वावस सोने के लिए चला जाता है और विस्तर में उसकी छोटी बेहन बर्था चुपी हुई थी तब बर्था उसे बताती है कि मिस लपीते ने मुझे बताई कि हमाली मासी मारगीरिटा अभी भी वरजिन है जिस पर रोजर उसे पूचता है कि उन्हें मर्दों से डर लगता है और इसलिए उन्हें अभी तक शादी नहीं की है तब ही वहाँ अचानक से नैनी केट आ जाती है और केट का कम बर्था का देख भाल करना था बर्था के वहाँ से जाने के बाद केट रोजर का ब्लैंकेट हटाती है जिस पर रोजर अचानक से डर जाता है क्योंकि रोजर का पपो खड़ा हो गया था और उसे देखने के बाद केट भी उससे थोड़े बहुत मजे ले लेती है अगली दिन बर्था रोजर को एक नदी के किनारे ले जाती है जहां उसके घर की सारी मेट नहाते नहाते एक दूसरे से अपना सिक्रेट शेयर कर रहे थी बर्था और रोजर अपने घर के चार मेट को चुपके से देख रहे होते हैं तब ही नदी के किनारे के पस तिन नमूने आ जाते हैं और ये तिनों भी रोजर के घर में काम किया करते थे और वो तिनों अपना पपू बाहन निकल के उन मेटuks के सामने ही हलके होने लगते हैं और वो अपना इस्पाइड मैन उन मेट्स को दिखाने लगता है तब ही उर्सुला बुलती है कि तू सेर तो मैं सवा सेर हूँ और उर्सुला उन टीनों को अपना पिछवारा दिखाने लगती है और उसके पिछवारे के दरसन बर्था और रोजर पेड़ की पीछे चुपके से कर रहे होते हैं अगले सीन में रोजर की बड़ी बैन एलिसा अपने पापा के साथ आती है और सब लोग उसका वेलकम करते हैं एलिसा आते ही सब लोग उसे गले मिलती है लेकिन जब रोजर की बाड़ी आती है तो वो उसे फोर हैड किस करके वहां से चली जाती है जिस पर रोजर सोचता कि मेरे अंदर काटे लगे थे क्या तभी बर्था रोजर को एक चर्च में ले जाती है जहां दोनों चछत पर चिप जाते हैं तभी वहां मारगी डिटा आती है और वो चर्च की पादरी से अपनी सारी बाते बताने लगती है और वो पादरी से बोलती है कि जब से रोजर यहां आया है तब से हर रोज मैं सपने में उसके साथ धका पिल करती हूँ और ये सारी बाते रोजर भी सुन रहा था ये सुनने के बाद रोजर बहुत जादा खुश होता है और बहुत जादा एक्साइट हो जाता है जिसके बाद वो पादरी के ज्रेस्ट बगल में गिर जाता है और पादरी इन दोनों को रोजर की मा के पास ले जाता है जिसपर रोजर की मा पादरी से बूलती है कि आप ही बताओ कि मैं इन दोनों के साथ क्या करूँ जिसपे पादरी उसे बताता है कि तुम रोजर की पिछवारे पे मार मार के उसके बंदर की पिछवारे की तरह लाल कर दो तब ही इससे समझाएगा और ये काम मारगी डिटा अपने सुध हाथों से करेगी तो इससे जादा मजाएगा तब रोज़र की मां मार्गिरिटा से बूलती है कि तुमें एक हंटर लो और सुरू हो जाओ पहले तु मार्गिरिटा ये करने से मना गरती है लेकिन रोज़र की मा के फॉर्स करने के बाद वो ऐसा करने लगती है और वो रोजर के पिछवारे पे हंटर मार मार के उसे बंद के पिछवारे की तरह लाल कर देती है रात को सुते समय रोजर को फिर से बाहर से किसी की आवाजे सुनाई देती है और जब वो अपने कमड़े से बाहा निकलता है तो वो देखता है कि उसकी मेड हैलन किसी से ठुको आ रही थी और आज भी उसे बस हैलन ही दिखती है उसके पीछे वाला बंदा बिल्कुल भी नहीं दिखता लेकिन इस बार रोजर अकेली इस नजारे का मज़ा नहीं ले रहा था बलकि मिस्टर फ्रैंक भी ये सब कुछ देख रहे थे तब ही वहाँ आचानक से रोजर के पार उर्सुला आती है और वो उसे बोलती है कि आओ मैं तुम्हारे पिछवारे में मूब लगा दूँ इतना मार खाने के बाद दर्द भी तो बहुत जादा हो रहा होगा जिस पर रोजर उसे ऐसा कने से मना कर देता है उसके बाद रोजर उसे पूसता है कि हर रात हैलन को कोई पीछे से बजाता है क्या तुम्हें पता है कि वो बंदा कौन है जिस पर वो रोजर से बोलती है कि ये हम मेट का टॉप सिक्रेट है तब रोजर को खैल आता है कि उतने अकेले इस शो को नहीं δेखा था बलकि मिस्टर फ्रैंक भी इस शो को इंजोई कर रहे थे जिसके बा wrapping सीधा मिस्टर फ्रैंक के पाद जाता है जहां मिस्टर फ्रेंक दूर बीन से मियाद कहलीफा को देखनी की ख्वाईश में पैंट में हाँ डाल के अपने स्पाइडर मैन को तसलिदे रहे थे और रोजर के आते ही मिस्टर फ्रेंक वहाँ से चले जाते हैं तब रोजर भी दूर बीन से देखने रगता है और उसे नीचे दो साधी सुधा एलियन एक साथ कुटा डांस करते हुए दिखाई देते हैं तब रोजर को समझ में आता है कि मिस्टर फ्रेंक अपने स्पाइडर मैन की मसाज क्यों कर रहे थे अगले दिन रोजर को एक किताब मिलती है जिसमें दा ग्रेट सनी लियोनी की कहानिया थी और रोजर उस किताब को बड़ी सिद्दत से चुपा लेता है और जाते बग उसे अपनी मॉम डैट की कमरे में से घर गर खेले की आवाजे सुनाई देती है और रोजर उसे लोक वाली छेस से देखने लगता है लेकिन तभी उसे पीछे से एलिसा का फ्यों से रोलांड उसे देख लेता है और वो रोजर को धपा कर देता है जिस पर रोजर उससे request करता है और बोलता है कि तुम प्लीज इस बात को किसी को मत बताना इस बात पर रोलांड भी इस मौके का फाइदा उठाता है और वो रोजर से अपनी गाड़ी साफ करवाता है अगले दिन रोजर घोड़ा गदा में वही किताब पढ़ रहा होता है जिसमें सन्नी लियोनी की सफलता की कहानी लिखी हुई थी और वो पढ़ने के साथ साथ वो अपने पपो को भी मसाज दे रहा होता है लेकिन तभी वह आचानक से थारा भाई जोगिंदर का फ्रेंच वरजन आजाता है और वो मौका देखते कि साथी हेलन को खिड़की में आधा अंदर और आधा बाहर फसा देता है और वो बाहर जाके साइड से हेलन की गेलन में पानी भरने के लिए जाता है तभी हेलन की नज़र रोजर पे बढ़ती है और वो उसे हेल्प मांगने लगती है और जैसी रोजर उसकी मदद करने के लिए जाता है तो हेलन उसे बोलती है कि रुको ज़रा और गेलन में पानी भरने दो तभी रोजर बहा निकल के देखने के लिए जाता है कि हेलन की गेलन में पानी कोन भर रहा है लेकिन तब तक जोगिंदर भाई अपना काम कर चुके थे अगले सीन में रोजर अपनी फैमिली के साथ बैठा था जहां रोजर रोजर को अपनी जूतिर साफ करने के लिए बोलता है लेकिन रोजर काम करने से सीधा मना कर देता है तभी रोजर अपनी ओकात दिखाता है और वो रोजर की मा को उसके सारी सचाई बता देता है जिसपर रोजर की मां बोलती है कि मेरी दोनों बीटियां ठीक हैं लेकिन पता नहीं मैंने इस इमरान आश्मी को जन्म कैसे दे दिया जिसके बाद रोजर अपनी सनी लियोने वाली किताब को अपनी बहन की किताब से बदल देता है और वो वहाँ से छुपके देखता है कि वो इस किताब को पढ़ेगी या नहीं उसके बाद एलिसा उस किताब को पढ़के ऐसा रियक्ट करती है जैसे उसे धर्ती पे स्वर्गी मिल गया हो उसके बाद रोचर कीचे में जाता है जहां उर्सुला होती है और वो मौका दे कि उर्सुला को वहीं घोडी बनाने लगता है लेकिन तभी वहाँ आचानल से एक दूसरी मेड आ जाती है और रोचर वहाँ छूप जाता है जिसके बाद रोचर सूसता है कि मेरी ही किसमत में एल लगे हुए है तभी उसके दिमाग की बती जलती है और वो मिस लपीते की पीछे उसके पपीते दबाने की ले जाता है जिस पर मिस लपीते उसे पहले मना करती है कि ऐसा मत करो लेकिन थोड़ी दिर के बाद मिस लपीते उसे बोलती है कि रोचर मेरे बच्चे वज़ाना है तुम बज़ाओ लेकिन वहार रोजर की नौबिता वाली किसमा चमक जाती है और बाहर को ये जर्मणी और फ्रेंस की बीच में जंका एलान कर देता है और सबको पता चलता ही कि जर्मणी ने फ्रेंस से जंका एलान कर दिया है अगले दिन सब लोग यूद में जाने की खुशी मना रहे होते हैं लेकिन रोजर की हालत ऐसी होती है जैसे उसने धिंडोरा की लोटरी जीत ली हो लेकिन फ्रांस में एक नियम था कि वार में जाने से पहले वो सब लोग अपनी बीवी को टीवी के सामने घोडी बनाएंगे जिसके बाद रात में सब लोग अपनी बीवी को जंगल मेने जाके उसकी बजाने लगते हैं जिसपर रोजर सुखता है कि ये बस आज रात की चानी है और इसके बाद तो इकी पिक्चर मैं ही बनाऊंगा सबके यूद में जाने के बाद सारी लेडिस अकेली थी और रोजर सबसे पहले उर्सुला के पास जाता है जहां वो उसे ले दे की घुड़ी बनाई ही देता है और वो उर्सुला से ये भी बोलता है कि मुझे तुम से प्यार हो गया है जिसपर उर्सुला बोलती है कि सारे लड़के पहली बार चरम सुख का आनद लेने के बाद ये ही बोलते है अगले सिन में बर्था रोजर से बोलती है कि पादरी मा से मिलने के लिए आये हुए हैं जिसके बाद ये दोनों भाईवें चुपके से उन दोनों की बाते सुनने लगते हैं जिस पर रोजर की माँ पादरी से बोलती ही कि मेरा पती मेरी कभी घोडी बना के लेता है तो कभी डौगी बना के लेता है इससे कोई पाप तो नहीं जिस पर पादरी बोलता है कि नहीं वो तुम्हारा पती है वो तुम्हारी घोडी बना के लिए या तुम्हारी डौगी बन पानी में जंगली सुवर की तरह तैरने लगता है। पहले तो रोजर केट से मजे लेता है। लेकिन जैसी वो देखता है कि वो भी राजी है तो वो मोके पर चौका मार देता है। और वो दोनों वही पर घबा घब करने लगते हैं। अब रोजर पूरी तरीके से वो देख रहे हैं जिसफर रोजर उनसे बोलता है कि तुम से ना हो पाएगा। और यह बोलके वो वहारा भड हैरान हो जाते हैं। इसके बाद मारगेटा अपने कमरे में और सोने के लिए चली जाती है। लेकिन रोजर उसकी कमरे में भड़ से धपा कर देता है। आओ तो जिसके बाद हम फिर से हेलन को दिखते हैं जो चायनास अने के आ रहा ही थी लेकिन इस बार युद में जाने की बAJदे से उसकी बजाने वाला कोई नहीं था तभी वो रोज़र के कमड़ें पर जाती है और रोज़र उसे पीछे से बकड़ लेता है और वो उसे घोडी बना देता है अगले दिन रोजर एलिसा के पास जाता है जहां वो घोडों को घास खिला रही थी जिसवर रोजर उसे बोलता है कि आज मैं तेरी भी पिक्चर बनाऊंगा पहले तो एलिसा उसे एसे करने से मना करती है लेकिन थोड़ी दिर बाद बोलती कि हां मेरी पिक्चर बनाऊ और हां पिक्चर में मुझे घोडी का रोल देना जिसके बाद रोजर उसे भी घोडी बना देता है अब रोजर सारी औरोत के बीच पॉपुलर हो गया था और सारी औरत्यों बारी बारी उसके पास काम 25 करवाने के लिए आती थी दिन बीटते जाते हैं और ये सिलसला चलता रहता है एक दिन एलिसा रोजर से बोलती है कि मैं प्रेगनेंट हूँ तब ही रोजर देखता है कि डोलांड भी वापस आ गया है क्योंकि अब यूद खत्म हो चुका था और सिला और मारगीटा भी उसे बोलती है कि मैं भी प्रेगनेंट हूँ और ये सुनने के बाद रोजर के पैरतोले जमिन खिसक जाती है क्योंकि अगर इसके माम डड़ को ये बात पता चली तो उसके मोमडर उसे नंगा करके सारी जगा गुमाएंगे तब ही रोजर उर्सुला से बोलता है कि एक नेल पॉलिस लेके आओ और वो उस नेल पॉलिस को एलिसा के बैड़ पे लगा देता है और बोलता है कि तुम कुछ भी करके रोलांड के साथ घवा घप कर लेना जिससे रोलांड को लगे कि एलिसा अभी भी वर्जिन है उसके बाद वो अपनी मासी से बोलता है कि आप फ्रेंक से साधी कर लो वो आपको बहुत ज़्यादा पसंद करता है और ये सुनने के बाद वो दोनों साधी के लिए मान जाते है उसके बाद रोजर उर्सला के पाज आता है और उसे साधी के लिए परपोस करता है लेकिन उर्सला उसे मना कर देती है क्योंकि वो पहले से किसी और को पसंद करती थी उसके बाद तीनों औरोत्यों की शादी हो जाती है और रोजर के कांट के बारे में किसी को काने कांट खवर नहीं होती और उसी रात रोजर फिर से हेलन के साथ घवा घप करता है और अगली दिन हेलन उसे बताती कि मैं भी प्रेगनेंट हूँ लेकिन अब रोजर की स्कूल की जुट्टियां खत्म हो चुकी थी इसलिए वो उससे बोलता है कि मैं तुम्हारे लिए भी एक अच्छा सा पती ढून लूँगा जिस पर हेलन बोलती है कि तुम इसकी टेंशन मत लो क्योंकि मैंने सब लोगों के साथ घवा घप किया है और मैं इस पर किसी का भी नाम लगा सकती हूँ उसके बाद लोजर अपने पापा के साथ खुशी-खुशी वहां ते चल लगाता है और ये मुवी यां खत्म हो जाती है So guys I hope कि आपको आज की explaining